अशोक गहलोत जी, सचिन पायलट जी, वेणुगोपाल जी, स्टेज पे कांग्रेस पार्टी के हमारे सब वरिष्ठ नेता, हमारे कांग्रेस पार्टी के बाकी नेता, कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, और जो आज यहाँ स्टूडेंट्स आए हैं, आप सबका यहाँ दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जो आज परफॉर्मर्स आए हैं, जिन्होंने गाना गाया, उनका मैं धन्यवाद करता हूँ और उनका भी यहाँ स्वागत करता हूँ। देश की हालात इस देश का हर युवा जानता है और पहचानता है। हर देश के पास कोई ना कोई पूंजी होती है। अमेरिका के पास बड़े-बड़े हथियार, दुनिया की सबसे बड़ी navy, air force, army, Saudi Arabia के पास तेल, और हिंदुस्तान के पास आप लोग, हमारे करोड़ों युवा। हमारे पास और कुछ नहीं है। हमारे पास तेल नहीं है। अमेरिका का हम मुकाबला हथियारों से नहीं कर सकते, मगर हमारे पास दुनिया के सबसे अच्छे होशियार युवा हैं। आपके सपने, और जब मैं कहता हूँ हमारी पूंजी है, मैं सिर्फ आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके सपनों की बात कर रहा हूँ, मैं आपके ज्ञान की बात कर रहा हूँ, आपके समझ की बात कर रहा हूँ। पूरा देश और पूरी दुनिया इस बात को मान के चलती है कि हिंदुस्तान का युवा सिर्फ हिंदुस्तान को नहीं, देश को बदल सकता है, दुनिया को बदल सकता है, सॉरी, देश को नहीं, दुनिया को बदल सकता है। अमेरिका के राष्ट्रपति ने कहा था, ओबामा ने कहा था चाइना और हिंदुस्तान का मुकाबला अमेरिका नहीं कर पाएगा। पूरी दुनिया से, अलग-अलग देशों से लोग हिंदुस्तान के युवाओं में इन्वेस्ट करने के लिए आया करते थे। अपना पैसा हिंदुस्तान में इन्वेस्ट करते थे क्योंकि वो आप सब में भरोसा करते थे। वो जानते थे कि हिंदुस्तान का युवा हिंदुस्तान को खड़ा कर देगा और पूरी दुनिया को बदल देगा, इसलिए वो यहां अपना पैसा लाते थे। और आज मैं स्टेज से दुख से कहता हूं कि 21वीं सदी का हिंदुस्तान अपनी पूंजी को जाया कर रहा है, बर्बाद कर रहा है। जो आप इस देश के लिए करना चाहते हो और कर सकते हो, उसको आपकी सरकार और हमारे प्रधानमंत्री होने नहीं दे रहे हैं। आज हिंदुस्तान का युवा कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ता है, स्कूल में पढ़ता है और बेरोजगारी का सपना देखता है। यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बाद आपको हिंदू, इस हिंदुस्तान में रोजगार नहीं मिल सकता है। पिछले साल हिंदुस्तान में 1 करोड़ युवाओं ने रोजगार खोया है। फिर से दोहरा देता हूं, नरेंद्र मोदी जी ने 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात की थी। पिछले साल 1 करोड़ युवाओं ने इस देश में रोजगार खोया है। और जहां भी हमारे प्रधानमंत्री जाते हैं, लंबे लंबे भाषण देते हैं, एनआरसी की बात होगी, सीएए की बात होगी, एनपीआर की बात होगी, मगर जो देश के सामने जो सबसे बड़ी समस्या है, जो इस देश के हर परिवार को चुभती है, माता-पिता को लगती है, युवाओं को जो दुख होता है, उसके बारे में हमारा, हमारे प्रधानमंत्री एक शब्द नहीं बोलते हैं, एक शब्द नहीं बोलते हैं। ये हुआ क्यों? यूपीए के समय मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, 9% हिंदुस्तान की ग्रोथ रेट थी।
पूरी दुनिया हिंदुस्तान की ओर देख रहा था। और आज नए तरीके से नापा जाता है, जीडीपी नए तरीके से नापी जाती है, तब पांच परसेंट ग्रोथ है। अगर आप पुराने तरीके से नापे, यूपीए वाले समय के तरीके से नापे, तो ढाई परसेंट ग्रोथ रेट है हिंदुस्तान का आज। ढाई परसेंट, याद रखिए, शर्म की बात है। ये हुआ क्यों? यूपीए के समय, यूपीए के समय हम सरकार का पैसा किसानों को, गरीबों को देते थे। मनरेगा, भोजन का अधिकार, ये हमारे प्रोग्राम्स थे। हम गरीबों को पैसा क्यों देते थे, मैं थोड़ा समझाना चाहता हूं। नरेंद्र मोदी जी शायद इकोनॉमिक्स पढ़े नहीं है, समझे नहीं है। अर्थव्यवस्था जब चलती है जब गरीबों के जेब में पैसा आता है, और बड़ा साधारण सा सिस्टम है, जैसे ही किसानों के जेब में पैसा जाता है, गरीबों के जेब में पैसा जाता है, वो माल खरीदते हैं। कोई टूथपेस्ट, कोई साबुन, कोई शर्ट, कोई पतलून, कोई जूता। जैसे ही हिंदुस्तान के गरीब लोग माल खरीदते थे, वैसे ही फैक्ट्रियां चालू हो जाती थी। जैसे ही फैक्ट्रियां चालू हो जाती थी, कोई फैक्ट्री शर्ट बनाती, कोई पतलून बनाती, कोई सेलफोन बनाती, हिंदुस्तान के करोड़ों लोग माल खरीदते। उन्हीं फैक्ट्रियों में हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार मिलता और उन्हीं फैक्ट्रियों में पूरी दुनिया का इन्वेस्टमेंट आता था। अब नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया? किसानों को बर्बाद कर दिया, मनरेगा को खोखला कर दिया, भोजन के अधिकार को बंद कर दिया, नोटबंदी की, गब्बर सिंह टैक्स लागू किया। इससे क्या हुआ? हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, युवाओं के जेब में से उन्होंने पैसा निकाला और पंद्रह बीस उद्योगपतियों के जेब में डाल दिया। भाइयों और बहनों, तीन लाख पचास हजार करोड़ रुपए आपके जेब में से निकाल के, आपकी यूनिवर्सिटीज में से निकाल के, आपके अस्पतालों में से निकाल के नरेंद्र मोदी ने पंद्रह सबसे अमीर लोगों का कर्जा माफ करवाया है। तीन लाख पचास हजार करोड़ रुपए। कुछ ही महीने पहले एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए टैक्स माफ किया।
जैसे ही गरीबों के जेब में से पैसा गया, किसानों के जेब में से पैसा गया, युवाओं से पैसा गया, आप लोगों ने माल खरीदना बंद किया। जैसे ही आपने माल खरीदना बंद किया, फैक्ट्री बंद हो गई और 45 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में आ गई। आप किसी भी छोटे दुकानदार के पास चले जाइए, उससे पूछिए जीएसटी से फायदा हुआ या नुकसान, सारे के सारे आपको कहेंगे भैया बर्बाद कर दिया, नुकसान हो गया। अंबानी अदानी का जरूर फायदा हुआ, जो सबसे बड़े बिजनेसमैन हैं उनका फायदा हुआ, मगर लाखों करोड़ों युवाओं का, छोटे दुकानदारों का, स्मॉल मीडियम बिजनेस वालों का धंधा बर्बाद हो गया। नरेंद्र मोदी को मैं आपको बता रहा हूं, स्टेज से बता रहा हूं, नरेंद्र मोदी को जीएसटी समझ तक नहीं है आज। उनको समझ नहीं आई है जीएसटी क्या है। जो व्यक्ति नोटबंदी जैसा काम कर सकता है, आप किसी भी युवा से पूछ लो नोटबंदी से फायदा हुआ नुकसान, आठ साल के बच्चे से पूछ लो, बेटा आठ साल के बच्चे से पूछो बेटा नोटबंदी से फायदा हुआ नुकसान, वो कहेगा फायदा हुआ, नुकसान हुआ, फायदा कहां हुआ, नुकसान हुआ। मेरे जेब से पैसा ले लिया नरेंद्र मोदी ने, अदानी को दे दिया। और दुनिया की हालत आप देखिए और समझिए, पहले हिंदुस्तान चाइना का मुकाबला करता था। ये आप मोबाइल फोन पकड़िए, चाइना में बनता है, माइक्रोफोन के नीचे देखूं चाइना में बना है, शर्ट के पीछे, जूते के नीचे मेड इन चाइना। हिंदुस्तान उनका मुकाबला कर सकता है और कोई देश कर ही नहीं सकता है। और हिंदुस्तान का युवा अकेला चाइना के युवा के साथ मुकाबला कर सकता है और कोई कर ही नहीं सकता है। और हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़ा मौका है। दुख की तो यह बात है, यहां हम अपनी पूंजी जाया कर रहे हैं, मगर ऐसा मौका हमारे सामने कभी वापस नहीं, कभी आने वाला नहीं है। एक बार आएगा, पूरी दुनिया यूरोप के सब देश, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, पूरी दुनिया के देश चाइना की ओर देख रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई चाइना बहुत तेजी से आगे निकल गया, चाइना को बैलेंस करना है। और पूरी दुनिया जानती है कि चाइना को सिर्फ एक शक्ति बैलेंस कर सकती है और वो है हिंदुस्तान का युवा। पूरी दुनिया तैयार है, यूरोप के सब देश तैयार हैं, अमेरिका तैयार है, कनाडा तैयार है, ऑस्ट्रेलिया तैयार है, सारे के सारे देश हिंदुस्तान के साथ खड़े होकर हिंदुस्तान को मैन्युफैक्चरिंग का कैपिटल बनाना चाहते हैं। सारी कंपनियां जो आज चाइना में है वो हिंदुस्तान में आना चाहती हैं। और जब भी मैं उनसे बात करता हूं मुझसे सवाल पूछते हैं, मुझे दुख होता है, मैं आपको बताता हूं क्या सवाल पूछते हैं। मुझसे पूछते हैं, आप चाहते हो कि हम अपना पैसा हिंदुस्तान में डालें, आप चाहते हो कि हम मिलकर चाइना से कंपटीशन करें, मगर आप हमें एक बात समझाओ, पहले हिंदुस्तान में शांति थी, आज हर रोज हम अखबार में पढ़ते हैं कि हिंदुस्तान में हिंसा है, हिंदुस्तान के लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं, हिंदुस्तान की सरकार देश में हिंसा फैला रही है। आप हमें बताइए, हिंसा के माहौल में हम इन्वेस्ट क्यों करें? हिंसा के माहौल में हम जो लाखों करोड़ रुपए हिंदुस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, हम उसको क्यों करें? पता नहीं कल क्या होगा। यह काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। पहला काम, आपके जेब में से पैसा निकालकर हिंदुस्तान के सबसे अमीर 15-20 लोगों को दिलवाया है। और मैं ये नहीं कहता हूं कि हिंदुस्तान के उद्योगपतियों की जगह नहीं, और मैं स्टेज से पहला हूं जो कहेगा कि हिंदुस्तान के बड़े उद्योगपतियों ने भी इस देश को बनाने का काम किया है, मगर मैं बैलेंस चाहता हूं।
मैं चाहता हूं कि अगर आप सबसे बड़े उद्योगपतियों की मदद करते हैं तो फिर आपको किसान की, मजदूर की, गरीब की, युवाओं की मदद करनी पड़ेगी। मैं सिर्फ बैलेंस चाहता हूं। आप कर्जा माफी उनकी करते हो तो फिर भैया इनकी भी करो, अगर इनकी नहीं करते हो फिर उनकी मत करो। मैं बैलेंस चाहता हूं। तो नरेंद्र मोदी ने पहला काम किया कि इन्होंने पूरा का पूरा फायदा 15-20 उद्योगपतियों को दिया, 100 को नहीं, 200 को नहीं, 15 को। और दूसरा काम, भयंकर काम, जो दुनिया में हिंदुस्तान का रेप्यूटेशन था, जो दुनिया में हिंदुस्तान की इमेज थी कि एक ऐसा देश है, भाईचारे का देश है, प्यार का देश है, मिलजुल के काम करता है, बात होती थी। पूरी दुनिया में लोग देखते थे, कहते थे देखो पाकिस्तान को देखो, पाकिस्तान में हिंसा का माहौल है, एक दूसरे से दिन भर लड़ते थे, एक तरफ पाकिस्तान, दूसरी तरफ हिंदुस्तान, एक तरफ हिंसा, दूसरी तरफ प्यार, भाईचारा। पाकिस्तान बटा हुआ देश, हिंदुस्तान एक साथ चलने वाला देश। इस इमेज को नरेंद्र मोदी ने बर्बाद कर दिया है। आज बाकी दुनिया में हिंदुस्तान को रेप कैपिटल माना जाता है दुनिया का। हर रोज अखबार में आता है कहीं ना कहीं किसी महिला का बलात्कार हुआ। प्रधानमंत्री इसके बारे में नहीं बोलेंगे। और जब हमारे युवा प्रधानमंत्री से सवाल पूछते हैं, आप बताइए आपने हिंदुस्तान का रेपुटेशन पूरी दुनिया में क्यों खत्म किया? आप बताइए आज इस देश में बेरोजगारी क्यों है? आप बताइए कि आपने पिछले 5 सालों में युवाओं के लिए क्या किया? तो फिर आपके ऊपर ही गोली चलाई जाती है, आपको मारा जाता है, आपको कुचला जाता है। मैं चैलेंज देता हूं प्रधानमंत्री को, मैं चैलेंज देता हूं किसी भी हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटी में चले जाएं और अपने भाषण से पहले जो स्टूडेंट्स हैं उनसे सवाल पूछवा लें। मैं चैलेंज देता हूं, किसी भी यूनिवर्सिटी में प्रधानमंत्री चले जाएं और युवाओं के दिल में जो सवाल है, बेरोजगारी का सवाल, हिंदुस्तान को बांटने वाला सवाल, हिंदुस्तान की इमेज को नष्ट करने वाला सवाल, इसका जाके यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में नरेंद्र मोदी जवाब दे दे। नहीं दे सकते, नहीं दे सकता। मगर यह जरूर कह सकते हैं, नरेंद्र मोदी झूठे वायदे जरूर कर सकते हैं। दो करोड़ युवाओं को रोजगार दूंगा, किसानों को सही दाम दिलवाऊंगा, मगर ये आप, यहां आपको मैं निराश करने नहीं आया हूं, मैं आपको एक मैसेज देने आया हूं। मैं समझता हूं और कांग्रेस पार्टी समझती है कि इस देश को सिर्फ एक शक्ति बदल सकती है और वो है हिंदुस्तान का युवा, हिंदुस्तान का स्टूडेंट। और हम ये भी समझते हैं, ये भी समझते हैं कि आज आपको रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, आपको विजन नहीं दिखाई दे रहा है, आपको रोजगार नहीं मिल रहा है, मगर मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं कि आप में वो ऊर्जा है, आप में वो स्ट्रेंथ है, आप में वो विजन है जो इस देश को बदलने जा रहा है। पूरी दुनिया आपकी ओर देख रही है, सिर्फ कांग्रेस पार्टी नहीं। आप अपनी शक्ति को पहचानो। जब आप टेलीफोन के पीछे मेड इन चाइना देखते हो, जूते के नीचे मेड इन चाइना देखते हो, उन शब्दों को आप पहचानो। वो शब्द चीन के युवाओं की शक्ति है, चीन के युवाओं की शक्ति है। और मैं जानता हूं, पूरा भरोसा है कि made in India, made in Jaipur, made in Rajasthan, made in China का मुकाबला कर सकता है और करके दिखाएगा। मगर इसके लिए, इसके लिए देश को दो तीन चीजों की जरूरत है। सबसे पहले युवाओं को यह समझना होगा कि आपकी जो आवाज है उसको आप दबने नहीं दो। आपकी आवाज दबनी नहीं चाहिए। आप जो बोल रहे हो, जो आपके दिल में है, वो सही है। आपको डरने की कोई जरूरत नहीं। आप बेरोजगारी पर सवाल उठाओ, हिंदुस्तान के भविष्य पर सवाल उठाओ, अपने भविष्य पर सवाल उठाओ। दूसरा काम और सबसे जरूरी काम, ये एक झंडा है, ये दो तीन झंडे नहीं हैं, ये एक झंडा है और ये सब हिंदुस्तानियों का झंडा है। और जो भी इस देश को बांटने की कोशिश करता है, जो भी इस देश को तोड़ने की कोशिश करता है, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाता है, उसको आप साफ बता दीजिए कि देश को बांटने से हिंदुस्तान का फायदा नहीं होता। ये इस झंडे का अपमान है, ये काम आप बंद कीजिए। और तीसरी बात और आखिरी बात, जो हिंदुस्तान का पहले रेप्यूटेशन था पूरी दुनिया में, भाईचारे का देश, एक साथ चलने का देश, प्लूरल देश, वो रेप्यूटेशन एक बार फिर लानी पड़ेगी। क्योंकि हिंदुस्तान अगर चाइना से मुकाबला करेगा, अगर हिंदुस्तान चाइना से कंपटीशन करेगा प्यार से, दुश्मनी से नहीं, हमारा तरीका प्यार का है। मैं आपको स्टेज से बता रहा हूं, चाइना, चाइना से हिंदुस्तान प्यार से मुकाबला कर सकता है और made in India, made in China को पीछे धकेल सकता है। तो हमारा जो पहले रेप्यूटेशन था पूरा दुन-, पूरी दुनिया में, हमारी जो सं-, संस्कृति है, जो हिस्ट्री है, महात्मा गांधी की जो विचारधारा है, वही हमारी पहचान होनी चाहिए। जब दुनिया में कोई हिंदुस्तान की ओर देखे, उसे कहना चाहिए हां, यह देश पूरी दुनिया को रास्ता दिखा सकता है, मैन्युफैक्चरिंग में दिखा सकता है, सर्विसेज में दिखा सकता है, मगर कैरेक्टर में भी दिखा सकता है, मोरालिटी में भी दिखा सकता है। तो यह मैं मैसेज आपको देना चाहता था। हर जनरेशन की जिम्मेदारी होती है, अब आपकी जिम्मेदारी है। आपके सामने, हमारे सामने बड़ी चुनौती है, मगर डरने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति हमारे गांव में, हमारे शहरों में है, और वो है हिंदुस्तान का युवा। आप डरिए मत, दबिए मत, एक साथ खड़े होके हम हिंदुस्तान को बदल डालेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।